तो जो लोग मीठे के शौकीन हैं लॉकडाउन में उनको बहुत ज़ादा रही होगी बढ़िया बढ़िया मिठाईयों की और ऐसे में बाहर का मीठा तो कुछ लाने ही सकते तो घर पर ही आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा बढ़िया एकदम मुँँ में खुल जा तो कितनी सारी पर्तो वाली है ये देखिए देखिए कितने ज्यादा है एक एक लेयर आप देख सकते हैं बहुत ही ज्यादा पॉफिक बनी है और यकीन मानिए आपको ये सोन पाप्री बनाने में बहुत मसाएगा तो आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा पॉफिक बनी है य तो सोन पाप्टी बनाने के लिए मैंने यहां पर एक कप बेसन लिया है बेसन हमको पतला वाला ही यूज़ करना है मोटा बेसन नहीं यूज़ करना है आधा कप मैदा लिया है यहाँ पे मैं आपको बता दूँ अगर आपके घर में बेसन ना हो तो आपके वल मैदा के साथ भी बना सकते हैं और मैदा ना हो तो आपके वल बेसन के साथ भी बना सकते हैं तो यहाँ पर मैंने लिया है देसी घी, आप चाहें तो इसको डालडा घी में भी बना सकते हैं, लेकिन देसी घी में बनाएंगी तो स्यादा टेस्टी बनेगी, मैंने यहाँ पर चार चम्मज घी लिया है, घी को हम gradually mix करने वाले हैं, यानि कि एक सारा घी नहीं डालेंगे, अब हम इसमें आट कर देंगे बेसन, गैस की फ्लेम को लो रखे और इसके साथ ही आट कर देंगे मैदा, मेरा आपको सुझाव होगा, अगर आप फर्स टाइम सोन पापरी बना रहे हैं, या फिर आप अकेले बना रहे हैं, तो बस इतनी ही क्वांटिटी में बनाएं, अग कि घी को हम ग्रैजुली आट करेंगे, एक साथ आट नहीं करने वाले हैं, तो दीरे दीरे करके इनको मिक्स करते जाएंगे, तोड़ा थोड़ा भूनते जाएंगे और घी को आट करते जाएंगे, तो दो मिनिट भूनने के बाद फिर से मैंने एक चमच और घी डाल दिया ह और फिर से हमने वापस से इन सब को mix कर लेना है याद रहे gas की flame high नहीं करेंगे बिल्कुल भी low medium flame पे ही हमने इसको भूनना है ताकि अच्छी fragrance और अच्छा सा color इसमें आ सके अगर आप इसको high flame पे भूनेंगे तो यह जल जाएगा बहुत जल्दी से और उतना अच्छा नहीं बनेगा तो बस इसको लगातार चलाते रहेंगे तो यहाँ देखिए अब दीरे-दीरे क्योंकि यह बेसन और मैदा भूनने लगा है और अब यहाँ पे आती है ध्यान देने वाली बात हमने gas की flame अब यहाँ पे off कर देनी है लेकिन gas की flame off करने के बाद भी आपको इसको लगातार चलाते रहना है क्योंकि कडाई का जो temperature है वो काफी high है अगर आप ऐसे ही इसको छोड़ देंगे तो यह जल जाएगा तो इसको normal temperature आने तक चलाते रहें तो अब बना लेते हैं चाशनी तो चाशनी के लिए मैंने यहाँ पे एक pan ले लिया है जिसमें मैंने add कर दी है एक cup चीनी और इसके साथ ही आधा cup चीनी और add करेगे यानि कि total हमने डेड़ cup चीनी add करी है जितनी quantity में हमने basin और मैदा को add किया था उतनी ही quantity में हमने चीनी को add करना है अब यहाँ पे आती है दिहान देने वाली बाद कि चीनी में पानी कितना add करें मैंने यहाँ पे आधा cup पानी डाला आप देख सकते हैं चीनी जो है पानी में भीगी नहीं है तो अब मैं इसमें add करें हूँ आधे cup का भी आधा पानी और तो इसको add करने के बाद आप देख सकते हैं चीनी जो है पानी में डूब गई है तो हमें इतने ही measurement में पानी आड़ करना है बहुत जादा quantity में पानी आड़ नहीं करेंगे तो पहले हम इसको चीनी घुलने तक पका लेते हैं उसके बाद चार्शनी बनाएंगे यहाँ जो यह basin है यह room temperature पे आ गया है बट अभी भी थोड़ा सा गरम है तो इस stage पे मैं यहाँ पे आड़ करेंगे और हमने इसको चोड़ देना है ताकि इसका जो fragrance है वो इस पूरे बेसन में अच्छे से आ जाए तो दूसरी side हमारी जो चार्शनी है वो अच्छे से चीनी इसमें गुल गई है लेकिन अभी यहने thickness में नहीं आए तो अभी हमने इसको और पका लेना है तो करीब 5-6 मिनिट मैंने और इस चार्शनी को पका लिया और देखे कितनी बड़ी आवाली ठीक हो गई है अब आपको इसको चेक करना जरूरी है तो एक कटोरी में पानी लेंगे और पानी में हमने कुछ सेकिन के लिए इसको छोड़ देना है और एक हाज से फिर हमने इस चाशनी में गर जम गई तो यह बिल्कुल खराब हो जाएगी तो एक चाशनी में ग्रिस्टल बन गए खाशनी जम गई तो यह बिल्कुल खराब हुजाएगी तो एक चमच यहाँ पर मैंने इसमें lemon juice अट कर दिया, इसको mix कर लेंगे और अब हमने इसको और पाश मिनट के लिए पका लेना है, जिससे इसका हलका सा color change हो जाए तो यहाँ पर देखिए, हलका सा brown color में यह आ गई है, बहुत जादा brown नहीं करना, बिल्कुल light brown देखिए और अब हमारी जो चाशनी है perfectly बनके तयार है यहाँ पर मैंने एक non-stick pan लिया, जिसको मैंने इस तरह से घी से बहुत अच्छे से grease कर लिया है और अब हम क्या करेंगे, जो चाशनी हमने बनाई थी ना, उस सारी चाशनी को हम इसमें transfer कर लेंगे तो अगर आपके पास कोई non-stick pan ना हो, तो आप normal वाली जो plate होती है घर में उसको भी grease कर लें तो यह चाशनी जो है बहुत जादा अभी गरम है, तो इसको अभी हमने क्या करना है, दो मिनिट के लिए इस तरह से छोड़ देंगे तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रहे और आपने अब इसको लगातार देखे स्पून की मदद से जिस तरह से मैं चला रही हूं इसको चलाते रहना है तो यहां आप देख सकते हैं लगातार चलाने के बाद इस चाशनी का कलर जो हलका चेंज हो गया है देख सकते हैं लाइट इसको चलाते रहेंगे तो इस टेज पे भी जो चाशनी है बहुत जादा गरम है तो आपने बहुत सेफटी का ध्यान देना है कि आपका हाथ बिल्कुल भी न जले तो यहां पे तो से तीन मिनिट और इस चाशनी को चलाने के बाद मैं होड़ करके देख रही हूं इस तरह स हम हाथ से एक हाथ से खीचते जाएंगे और इसको वापस से पीछे की तरह फोल्ड करते जाएंगे तो यहां पे चाशनी यह थोड़ी से और ठंडी हो गए लेकिन अभी फिलाल गरम है काफी तो मैं इसको आप दोनों हाथ से यूज करके इस तरह से स्ट्रेच कर रही हूं और वापस से इनको जॉइन कर रही हूं तो आपको भी इसी तरह से करना है हलका सा देखिए अब धीरे धीरे जब आप इस तरह से इसको फोल्ड करते रहेंगे तो यह और नॉर्मल टमप्रेचर में आती रहेगी और अब मैंने यहां पे इसको एकदम गोल सर्कल वे में बन और यहां पे आप देख सकते हैं शुगर का कलर जो है बहुत जादा चेंच हो गया है और जब तक आप इसको जितना जादा देर तक करते रहेंगे और यह थोड़ा- देर में और जचाती जाहेगी तो आपको स्गुम करना है को फो इससको प्रोसेस दूदी और अब शह सकत तो बस circle आपको टूटने नहीं देना है क्योंकि अगर आपको रेशे एकदम equal चाहिए तो आप circle को टूटने ना दे तो इस तरह से देखिए अब ये stretch होनी थोड़ी सी कम हो गई है बहुत जादा इसमें ताकत लग रही है और color देख सकते है बिलकुल एकदम light बिलकुल white color में और ये जो हमने sugar का roll बनाया इसको बीस में रख दिया है और अब हमने इसको अच्छे से इस तरह से देखिए इस पूरे घोल में मिला मिला के वापस से खीचना स्टार्ट करना है अच्छे से बेसन का घोल इसके ओपर लगाते जाए इसको इस तरह से stretch करते जाए वापस से circle इसको फोल करना है आपको ध्यान इस बात का दे कि इसको circle shape में ही रखेगा अदरवाइस क्या ओगर ना जो रेशे है ना वो एकदम प्रॉपर नहीं बन पाते हैं तो बस आपको ये बेसन वाला liquid इसमें लगाते जाना है और इसको खीशते जाना है बस ध्यान दे कि आपको जल्दी जल्दी करना है ताकि टाइम ना लगे अगर आपने जादा टाइम इसको ले लिया तो ये क्या होगा ना जो शुगर है वो सकत हो जाएगी और ये जो बेसन का घोल है इसमें पूरा नहीं लग पाएगा तो बस इसको फोल्ड करते जाएंगे खीशते जाएंगे औ मैंने बिल्कुल सकुल को टूटने नहीं दिया और जहां-जहां से आपको मोटा लगे ना ये तो उस तरह से आपको इसको इस तरह से स्ट्रेच करते जाना है रेशे देखे कितने जादा बढ़िया है जितना जादा आप इसको स्ट्रेच करेंगे उतने ज्यादा बढ़िय वाले रेशे वाली आपकी सोनपाप्टी तैयार होगी तो यहाँ पर देखियो कितने बड़िया रेशे आ रहे मैं आपको दिखाती हूं पास से रेशे देखिये कितने एक-एक रेशा बहुत ही अच्छे से दिख रहा है तो अब हमने फटावट से इसको सेट करना है जिसके लिए मैंने सिल्वर फॉयल के उपर घी लगा लिया है इन दोनों को न देखो सर्कल शेप में है तो दोनों साइड से इन सर्कल को मैं कट कर रही हूँ क्योंकि यह बहुत जल्दी ठंडा हो जाता है तो आपने इसको फटा-फट से सेट कर लेना है हातों की मदद से प्रेस करते हुए अगर आप इसको जोड से प्रेस करेंगे तो डरिये नहीं बिल्कुल भी खराब नहीं होंगे रेश्य आपके बिल्कुल पॉफेक्ट बने रहेंगे तो इस तरह से देखिए चारो तरव से मैं सिल्वर फॉइल की मदद से ही एक स्क्वेर शेप में इसको बना रही हूँ और फिर हम इसको फटा-फट से कट कर लेंगे पीसेज में याद रहे हमने इसको गरम-गरम ही कट करना है ठंडा हो जाने पे अगर आप इसको कट करेंगे न तो थोड़ा सा आपको मुश्किल हो सकता है तो मैंने इसको स्क्वेर शेप में सेट कर लिया है तो इसको कट कर लेते हैं तो यहाँ पे मैंने ये सोन पापरी को पीसेज में कट कर लिया है बस इतनी नहीं बनी है और भी है और इतने पेटर के साथ करीब 800-900 ग्राम हमारी सोन पाप्री बनके तयार हुई है इसको बनाने में थोड़ी सी महनच जरूर लगती है लेकिन यकीन मानिया आप जब इसको बना के तयार करेंगे आपको मज़ा जाएगा तो एक वीडियो को लाइक करें शेर करें फ्रेंड्स और फामली के साथ और अगर आप मेरे चैनल पर नई है तो जल्दी से कर दीजे चैनल को सस्क्राइब क्योंकि बहुत ही बड़िया बड़िया रेसिपीज आपको मेरे चैनल पर मिलने वाली है तो चलिए मिलते हैं नेक्स करें